भारतीय जनता पार्टी का दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव से पहले देश भर में महाजनसंपर्क अभियान लगातार जारी है। यूपी के deputy C M Brajesh Pathak Bharatiya Janata party के लिए गुजरात में लगातार जनसंपर्क कर रहे हैं। मोदी सरकार की नौ साल की उपलब्धियों को जन जन को बता रहे हैं। इसके चलते आज वो बॉर्डर के गांव थराड पहुंचे थे, जहां पर उन्होंने गणेश भाई जोशी से मुलाकात की। हालांकि वो पहले उत्तर प्रदेश के निवासी थे, बाद में जाकर गुजरात और पाकिस्तान बॉर्डर पर बस गए। चूंकि ब्राह्मण वर्ग से आते हैं, इसलिए भारतीय जनता पार्टी ने डिप्टी सी एम ब्रजेश पाठक को मैदान में उतारा है। कोशिश यही है कि दो हज़ार चौबीस से पहले भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में इस महाजनसंपर्क अभियान के जरिए माहौल बनाया जाए। अब देखना यह है कि कितना फायदा इस महाजनसंपर्क का दो हज़ार चौबीस में बीजेपी को मिलता है।
बात करते हैं सुल्तानपुर की, जहां पर आज रामनरेश त्रिपाठी सभागार में प्रदेश के भाजपा अध्यक्ष भूपेंद्र सिंह चौधरी लाभार्थी सम्मेलन में उपस्थित हुए, जहां उन्होंने अपने संबोधन में ये बताया कि जिस तरह से मोदी और योगी के राज में देश और प्रदेश का मान सम्मान बढ़ा है, वो वाकई में गर्व की बात है और इस पर हर भारतीय को गर्व करना चाहिए। साथ ही उन्होंने ये बताया जिस तरह से एक देश के प्रधानमंत्री रात को प्रधानमंत्री मोदी जी के पहुंचने पर उनका पैर छूता हो, इससे बड़े गर्व की बात और क्या होती है। साथ ही उन्होंने बताया जिस तरह से बिजली, पानी, सड़क, अन्य व्यवस्था पर सरकार ने काम किया है, उसको लेकर के वो नौ साल के पूरे कार्यकाल को लेकर के जनता के बीच आए हुए हैं और जनता से कहना चाहते हैं जिस तरह से हमने कार्यकाल किया है वो हमारा सुशासन था और हम सब चीज़ों पर काम कर रहे हैं। गरीब से गरीब लोगों को सुविधा सुविधाएं पहुँचा जा रही हैं। इसको लेकर के सरकार पूरी तरह से कटिबद्ध है और यूपी में कानून का राज है, कहीं से गुंडागर्दी नहीं है, किस तरह से भी कहीं से भी अराजकता का माहौल नहीं है। कहना गलत ना होगा कि जिस तरह से भूपेंद्र सिंह चौधरी जी ने आज बताया, इससे स्पष्ट हो गया है कि भाजपा पूरी तरह से मैदान में उतर चुकी है और दो हज़ार चौबीस के रण को भेदने की पूरी।
लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस में ऐसे तो पूरा एक साल बाकी है, लेकिन अभी से आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला लगातार शुरू हो चुका है और इसी क्रम में अखिलेश यादव ने ट्वीट करके भारतीय जनता पार्टी पर निशाना साधा है। दरअसल उन्होंने कहा है कि अब भारतीय जनता पार्टी कह रही है कि उत्तर प्रदेश में उनकी अधिकांश सीटें जो हैं वो रेड जोन में हैं, जिसका अर्थ साफ तौर पर पता चलता है कि जनता की जो पक्षधर उम्मीदें हैं वो अब समाजवादी पार्टी से है, लाल रंग से है। और उन्होंने कहा कि समाजवादी पार्टी की रेड पावर ही भारतीय जनता पार्टी की रेड जोन सीटें हैं। तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के ऊपर निशाना साधा है और कहा है कि अब भारतीय जनता पार्टी के अलावा अगर कोई ऑप्शन है, कोई दूसरा पार्टी है तो वो समाजवादी पार्टी है। और लगातार बूथ स्तर पर खुद को मजबूत करने के लिए समाजवादी पार्टी लगातार कोशिश करती हुई नजर आ रही है।
पहलवानों और बृजभूषण शरण सिंह के बीच जिस तरीके से रार की खबरें निकलकर सामने आई, मामला कोर्ट में गया, सुप्रीम कोर्ट से लेकर राउज एवेन्यू कोर्ट तक में इस पूरे मामले में सुनवाई हुई। इसके बाद खेल मंत्री ने एक पहल की और तमाम पहलवानों से उन्होंने मुलाकात की। इन पहलवानों में बजरंग पुनिया, साक्षी मलिक से करीब छः घंटे तक खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने अपने आवास पर मुलाकात की और कहीं ना कहीं एक तरीके से आश्वासन देने की कोशिश की गई थी कि पंद्रह जून तक इस पूरे मामले में दिल्ली पुलिस चार्जशीट दाखिल कर सकती है। ऐसे में दिल्ली पुलिस ने भी अपनी जाँच में तेजी लाई है। बृजभूषण शरण सिंह के गोंडा स्थित आवास पर भी दिल्ली पुलिस गई थी और उनके सहयोगियों करीबियों से पूछताछ की थी। अब कल देखना होगा, पंद्रह जून, चूंकि कल एक तरीके से जो अल्टीमेटम दिया गया था वो खत्म हो रहा है और कल दिल्ली पुलिस अगर चार्जशीट दाखिल करती है तो देखने वाली बात होगी कि बृजभूषण शरण सिंह पर वाकई में इस चार्जशीट में क्या कुछ आरोप साबित होते हैं, नहीं होते हैं, क्योंकि तमाम पहलवानों से भी कहीं ना कहीं जिन लोगों ने बृजभूषण शरण सिंह पर आरोप लगाए थे उनसे सबूत के तौर पर डिजिटल गैजेट्स मांगे गए थे या जो भी इन पहलवानों के पास सबूत थे वो दिल्ली पुलिस ने मांगे थे। अब दिल्ली पुलिस पूरी तरीके से जांच लगभग लगभग कर चुकी है। अब देखना होगा कि क्या कल वाकई में दिल्ली पुलिस इस पूरे मामले मामले में चार्जशीट दाखिल करती है या कुछ दिन बाद चार्जशीट दाखिल होती है।
इक्कीस जून को होने वाले योग दिवस को लेके उत्तर प्रदेश में माने तो लोकसभा चुनाव के पहले ही आपको इस मौसम में तपिश में कहीं ना कहीं जो चुनावी तपिश है वो भी आपको देखने को मिलेगी। आपको बता दें कि योग दिवस को लेके इस बार एक बड़ा आयोजन भारतीय जनता पार्टी करने जा रही है, वो भी उन मदरसों में जहां पे तालीम दी जाती है, दुआओं की तालीम दी जाती है, जहां पे एक हाथ में कुरान एक हाथ में कंप्यूटर की बात की प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, और अब वहां पे योग की भी तालीम दी जाएगी। इसको लेके कहीं ना कहीं विपक्ष ने एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी को घेरने की कोशिश की है। आपको बता दें कि समाजवादी पार्टी के सांसद बर्क ने अपना बयान दिया है कि तालीम दिवस मनाना चाहिए, ना कि योग दिवस, और योग का कोई मनाने का कोई औचित्य नहीं है मदरसों में। इसको लेके उत्तर प्रदेश के अल्पसंख्यक मोर्चे के प्रदेश अध्यक्ष कुंवर बासित अली ने भी कहा कि हमें मालूम है हम कौन से आयोजन करते हैं और ये सिर्फ एक तालीम के लिए नहीं होता मदरसा, मदरसे में हर चीज़ की तालीम देनी चाहिए। हमने एक हाथ में कुरान दिया है, एक हाथ में कंप्यूटर दिया है और वहीं हम योग की शिक्षा भी देंगे। अब माना जा रहा है जैसे जैसे भारतीय जनता पार्टी अपने नौ साल के कार्यकाल को पूरा करने के साथ अब चुनावी सफर में जाएगी, वैसे वैसे माना जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में आपको ऐसी ही सरगर्मियां और गुफ्तगू की जो तपिश है वो जरूर देखने को मिलेगी। अब देखना होगा कि योग दिवस का आयोजन जिस तरह मदरसों में बोले गया है करने के लिए, योग दिवस का जब मदरसों में आयोजन होता है उसके बाद विपक्ष किस मुद्दे पे भारतीय जनता पार्टी को घेरते हुए नजर आती है।
लखनऊ सिविल कोर्ट परिसर में हुए संजीव जीवा हत्याकांड के आरोपी विजय यादव को आज कोर्ट में पेश किया गया था। कोर्ट में पेशी के दौरान पुलिस ने पाँच दिन की कस्टडी रिमांड मांगी थी। कोर्ट ने पाँच दिन की पुलिस कस्टडी रिमांड मंजूर कर दी है। हालांकि भारी सुरक्षा व्यवस्था के बीच विजय यादव को आज वापस जेल भेजा गया है और कल से जो कस्टडी रिमांड मंजूर की गई है उस पर पुलिस पूछताछ करेगी। हालांकि आज जेल भेजने के दौरान देखा गया कि भारी संख्या में सुरक्षा व्यवस्था की जो व्यवस्था थी वो की गई थी और कल से जब कस्टडी रिमांड मंजूर होगी और पुलिस विजय यादव को अपने कस्टडी में लेगी तो उस दौरान तमाम अनसुलझे सवालों को सुलझाने का प्रयास किया जाएगा, जैसे जो रिवॉल्वर था वो किसने मुहैया कराया और किस तरीके से पूरी हत्याकांड को अंजाम देना था।
सिंचाई विभाग ड्राइंग स्टाफ एसोसिएशन के कई आरोपों के साथ में मुख्य अभियंता कार्मिक ताराचंद के खिलाफ कई आरोप लगाए। यानी साफ है कि पैसा लेके स्थानांतरण किया जाता है, उसको लेकर के कई आरोपों के साथ में उन्होंने आज धरना प्रदर्शन किया। यानी साफ है कि महासचिव अभिजात मिश्रा ने इस बार धरना प्रदर्शन करते हुए उन्होंने साफ तौर पर कार्मिक चार छह के खिलाफ जो है कई आरोप लगाते हुए कहा कि जिस तरीके से पहले तो स्थानांतरण कर दिया जाता है, फिर उसके बाद से पैसा लेकर के स्थानांतरण को रुकवा दिया जाता है। ऐसे आरोपों के साथ में आज लगभग कई घंटों तक धरना प्रदर्शन चलता रहा। इसके साथ ही साथ में कई मांगों को लेकर के वो कर्मचारी डटे रहे। कहते हैं कि जब तक हमारी मांगे नहीं मानी जाती हैं तब तक हम लोग इसी तरीके से धरना प्रदर्शन करते रहेंगे।
महाराष्ट्र मंदिर महासंघ की ओर से कहा गया है कि जो भी नागपुर के जो मंदिर या फिर महाराष्ट्र के जितने भी मंदिर है वहाँ पर एक ड्रेस कोड लागू किया गया है। जिस प्रकार से आप देख सकते हैं, अभी हम खड़े हैं नागपुर के टेकड़ी गणेश मंदिर में, जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आ, सूचना के लिए एक बोर्ड भी लगाया गया है, जहाँ पर कहा गया है कि छोटे कपड़े, फटे फूटे वस्त्र या फिर स्कर्ट, जीन्स, फटे फूटे जीन्स ये सब पहनना अलाउ नहीं है और ये अगर पहन कर आए तो इसके ऊपर प्रवेश नहीं दिया जाएगा। नागपुर के ऐसे करीबन चार मंदिर है जहाँ पर ये ड्रेस कोड लागू किया गया है। अभी हम खड़े हैं नागपुर के गणेश टेकड़ी मंदिर में, काफ़ी प्राचीन काल का मंदिर है। यहाँ पर भाविकों की काफ़ी भीड़ यहाँ पर जमा होती हुई दिखाई देती है। अभी आप मेरे आसपास देख सकते हैं नागपुर के गणेश टेकड़ी मंदिर का परिसर। यहाँ पर आप देख सकते हैं किस प्रकार से भाविक यहाँ पर दर्शन के लिए आते हैं और ये महाराष्ट्र मंदिर महासंघ की ओर से निर्णय लिया गया है और इसका पालन आज से ही हम देख सकते हैं यहाँ पर शुरू है। यहाँ पर इस प्रकार के कपड़े जो है ये पहनकर अगर आए तो वहाँ पर एंट्री नहीं मिलती है। और नागपुर के करीबन चार मंदिर ऐसे हैं जिनको जिनमें ये सूचना दी गई है कि इस प्रकार के अगर वस्त्र पहनकर आए तो उनको प्रवेश नहीं दिया जाएगा।
यू पी के बुलंदशहर में एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में एक घायल युवक अस्पताल में फर्श पर लेटा हुआ दिख रहा है, जहां उसको ड्रॉप लग रही है। कहीं ना कहीं सरकारी डॉक्टरों की लापरवाही का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। Viral video D Y C S C का बताया जा रहा है, जहां एक युवक एक्सीडेंट के दौरान अस्पताल आता है, ना उसे बेड मिलता है, नहीं उसका ट्रीटमेंट अच्छी तरीके से होता है, फर्श पे ही लेटा दिया जाता है और ड्रिप लगाई जाती है। कहीं ना कहीं सिस्टम पर सवाल खड़े होते हैं कि सिस्टम पर पूरे मामले को देखा जाए तो सरकारी अस्पताल के जो डॉक्टर है उनकी लापरवाही का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। कहीं ना कहीं मरीज को जिस तरीके का ट्रीटमेंट देना चाहिए, कहीं ना कहीं सरकार की जो मंशा है जो अच्छी तरीके से ट्रीटमेंट देने की पलीता लगा रहे हैं। वहीं वीडियो के आधार पर सी एम वी के सिंह ने जांच करने के बाद में कार्रवाई करने का दावा किया है। अब देखना होगा, ये News 1 India इस खबर को प्रमुखता से चला रहा है, जहां पीड़ित नीचे लेटा हुआ है और उस पर ड्रॉप लग रहे हैं और वहीं डॉक्टर बगल से गुजरते हुए दिख रहे हैं। कहीं ना कहीं सी एम ओ ने कहा है कि चाहे सी एच सी हो, तमाम डॉक्टर हो, जिस उपरांत जिसकी ड्यूटी होगी ड्यूटी होगी उसके दौरान जिसकी लापरवाही होगी तत्काल जांच के बाद कार्रवाई होगी।
तेज तर्रार I P S Abhishek Verma के नेतृत्व में थाना बहादुरगढ़ पुलिस ने नशे के प्रति एक जागरूकता साइकिल रैली निकाली और गांव-गांव जाकर नशे के प्रति होने वाले दुष्प्रभावों को लेकर लोगों को जागरूक किया। आपको बता दें, धर्मेंद्र सिंह कोतवाल सभी पुलिसकर्मियों के साथ साइकिल पर निकले और गांव-गांव जाकर लोगों को नशे के प्रति जागरूक किया। धर्मेंद्र सिंह ने बताया कि जिस प्रकार युवा नशे के प्रति आकर्षित हो रहे हैं तो कहीं ना कहीं पैसे के साथ साथ ये उनके शरीर पर भी नशा दुष्प्रभाव डालता है और नशे से बचने के लिए लोगों को जागरूक किया। पुलिस के इस रैली को देखकर लोगों ने काफी सराहना भी की।
केशवपुर पहाड़वा की रहने वाली बत्तीस वर्षीय नंदिनी की मौत के बाद में गोंडा के महिला हॉस्पिटल में हंगामा बवाल हुआ है। कल जो है ये महिला यहाँ पे एडमिट हुई थी, प्रसव के लिए इसको एडमिट किया गया था महिला हॉस्पिटल में, जहाँ पे लापरवाही का आरोप लगाया गया कि लापरवाही के चलते इसकी मौत हुई है। मेरे पीछे आप देख सकते हैं यहाँ पे लापरवाही के चलते महिला की मौत हुई है और मौत के बाद में काफ़ी हंगामा बवाल हुआ है। अब से चौबीस घंटे पहले महिला यहाँ महिला हॉस्पिटल में एडमिट हुई थी और ये मौत का सिलसिला, क्योंकि पहले भी यहाँ पे स्वास्थ्य महकमे पे कई गंभीर आरोप लग चुके हैं। हालांकि महिला की मौत के बाद में परिजनों ने घंटों हंगामा काटा है, जिसके बाद में पुलिस मौके पर पहुंची है और पहुंचने के बाद में परिजनों को मनाने में जुटी है। परिजन कार्रवाई की मांग कर रहे हैं।
हरदोई में तेज रफ्तार के चलते दो लोगों की मौत हो गई है। एक महिला सहित मासूम की मौत हुई है। पूरा मामला बिलग्राम कोतवाली क्षेत्र का है, जहां पर कानपुर रोड पे स्थित कस्तूरबा गांधी विद्यालय के सामने एक तेज रफ्तार डंपर ने बाइक सवार को रौंद दिया है। जिसमें
आगरा में चोरी और लूट की वारदात लगातार बढ़ती जा रही है। आपको बता दें, थाना जगदीशपुरा क्षेत्र के मानस नगर में आज बीती रात चोरों ने चोरी की वारदात को अंजाम दिया। आपको बता दें, व्यापारी कुछ माल लेने के लिए अपने जयपुर में गया, उस, उसी दौरान चोरों ने नकदी और जेवरात को साफ कर दिया। वहीं बताया जा रहा है, व्यापारी ने बताया कि इस पूरे मामले में करीब पाँच लाख रुपए से ज़्यादा का नुकसान बताया जा रहा है। हालांकि इस पूरे मामले में पुलिस मौके पर पहुंची और पूरी मामले की जांच पड़ताल में जुटी हुई है। अब देखने वाली बात यह है कि इस पूरे मामले में आगरा पुलिस कब तक खुलासा करेगी, पीड़ित को कब तक न्याय मिलेगा, ये देखने वाली बात होगी। आगरा में चोरी और लूट की वारदात।
दो दिन पूर्व हुए चार वर्षीय मासूम की हत्या का खुलासा करते हुए पुलिस ने आज कलयुगी मां सहित चार लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। जी हां, हम आपको बता दें ये पूरा मामला जामो थाना क्षेत्र के रेसी गांव का है, जहां पर सोमवार की देर रात एक चार वर्षीय मासूम बच्चे की बलि चढ़ा दी गई थी। आपको बता दें कि जिस तरह से कलयुगी मां ने अपने चार वर्षीय बेटे की बलि चढ़ाई थी और अब, अब उसके माता पिता व एक तांत्रिक के द्वारा इस घटना को अंजाम दिया गया था। वहीं इस पूरे मामले का खुलासा करते हुए ए एस पी हरेंद्र कुमार ने बताया कि रेनू नामक महिला।